नमस्कार दोस्तों, मैं अशोक अग्रवाल Pariksha Pe Charcha में आपका स्वागत करता हूं। आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत सारी महत्वपूर्ण अपडेट्स सरकारी नौकरियों से संबंधित, बहुत सारे रिजल्ट्स और नई वैकेंसीज। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश सरकार में जैसे ही नई सरकार गठन हुआ है तो मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की है कि 100 दिन के अंदर 10,000 नियुक्तियां देनी हैं। 10,000 नियुक्तियां देने के लिए बहुत सारी वैकेंसी जो पेंडिंग पड़ी हैं उनका अब जो प्रक्रिया तेज़ी से चलाने के लिए भी कहा है और सारी प्रक्रिया तेज़ी से चलेंगी। तो इसमें यूपी लेखपाल का है, बीडीओ का री एग्जाम है और एएनएम वगैरह का जो एग्जाम्स हैं, ये सारी की सारी परीक्षाएं अब जल्दी ही होने वाली हैं। और साथ ही दोस्तों यूपीएसआई का रिजल्ट भी अब बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि आपका कॉन्फिडेंशियल जो एएसआई का रिजल्ट था वो कल आ चुका है देर रात में, और अब यूपीएसआई का रिजल्ट दो एक दिन में ही आपको देखने को मिलेगा। तो बिल्कुल तैयार रहिए दोस्तों, अब आपको बहुत जल्दी आपकी sarkari naukri का सपना पूरा होने वाला है और आपको जल्दी ही नौकरी मिलेगी। तो आप बिल्कुल अपनी तैयारी बनाए रखिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाली हर एक अपडेट से आपको जुड़े रहें और हम आपको लेटेस्ट अपडेट्स सबसे जल्दी आपके हमारे चैनल पर आपको दी जाती है। और साथ ही एकदम ऑथेंटिक और जो ऑफिशियल न्यूज़ है वही आप तक पहुंचाई जाती है, फालतू बातें हमारे यहाँ पे नहीं की जाती। तो दोस्तों आज की परीक्षा की चर्चा के विषय होंगे हमारी IBPS PO eleventh main exam result आ चुका है, Madhya Pradesh PEB group three sub engineer draftsman and other post combined recruitment test online form आ चुके हैं, IBPS clerk eleventh pre exam result with score cards and main result 2022 आ चुका है, Reserve Bank of India RBI officer grade B and assistant manager online ये आ चुका है। और साथ ही दोस्तों आपको UP police sub inspector confidential and assistant sub inspector clerk accountant recruitment 2021 exam का रिजल्ट भी आ चुका है। तो हम आज चर्चा करेंगे इन सभी पर और साथ ही आपको चर्चा करेंगे कि इसकी जो कट ऑफ है वो किस तरीके से कितनी गई है यूपीएसआई की और यूपीएसआई का रिजल्ट कब तक आने वाला है। तो ये सारी चीज़ों पर बने रहिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि हमारी जो वीडियो सीरीज लाने का हमारा जो उद्देश्य है वो यही है कि बहुत सारे लोगों को सही जानकारी और सही समय पर जानकारी नहीं मिल पाती है, तो जिसके कारण आप लोग अच्छी सी अच्छी वैकेंसीज़ में अप्लाई नहीं कर पाते हैं और कई बार ये पता चलता है कि आप इसके लिए एलिजिबल थे और आप अच्छे से एग्जाम पास कर सकते थे, लेकिन आपको पता ही नहीं चला कि वैकेंसी कब निकल गई। तो इन सारी चीज़ों को हम आपको आप तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं और कोई भी ऐसी अपडेट नहीं होगी जो आप तक नहीं पहुंचे और बिल्कुल समय से सबसे पहले हमारे चैनल पर आपको ये देखने को मिलेगी। साथ ही दोस्तों हम इसमें चर्चा करेंगे कि किसी परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण मानदंड क्या हैं, इसके एग्जाम पैटर्न कैसा होगा, सिलेबस क्या होगा और साथ ही इसके एडमिट कार्ड कब आ रहे हैं, एग्जाम डेट्स क्या है, कट ऑफ क्या है, आंसर की क्या है, रिजल्ट्स क्या है। और साथ ही हम आपको बताएंगे कौन कौन सी बुक्स इसके लिए आपको पढ़नी चाहिए और आपकी परीक्षा की तैयारी कैसी होनी चाहिए, किस तरीके से आप परीक्षा की तैयारी की रणनीति बनाएं, ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। साथ ही हम आपको बताएंगे सरकार के और कोर्ट के जितने भी फैसले भर्ती से संबंधित आते हैं उन सबके अपडेट भी हम आपको इस वीडियो में देते हैं। सबसे पहले हम आपको बता देंगे IBPS PO eleventh main exam result आ चुका है और इसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। जिन लोगों का हुआ है उनको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। साथ ही दोस्तों Madhya Pradesh PEB group three sub engineer draftsman and other post combined recruitment test online form 2022 आ चुके हैं और इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स जो हैं वो 9 अप्रैल से आपके फॉर्म शुरू होंगे और इसकी लास्ट डेट है वो 23 अप्रैल तक रहेगी। और इसके जो एग्जाम स्टार्ट होंगे, ऑनलाइन एग्जाम होने वाले हैं, तो एग्जाम स्टार्ट होंगे वो 6 जून से स्टार्ट होने वाले होंगे और आपके पास पर्याप्त समय है तैयारी करने का। और ये भी आपको फिक्स है कि आपकी परीक्षा 6 जून से स्टार्ट होनी ही होनी है। और इसकी जो मिनिमम एज लिमिट है वो 18 ईयर है और मैक्सिमम एज लिमिट है वो 40 ईयर है। इसमें एप्लीकेशन फीस की बात करें तो इसमें पाँच सौ साठ रुपये जनरल और अदर स्टेट वालों को देनी पड़ेगी, क्योंकि S C S T O B C को तीन सौ दस रुपये इसमें फीस आपको देनी होगी। बात करें इसकी टोटल वैकेंसीज और एलिजिबिलिटी की, तो इसमें टोटल तीन हज़ार चार सौ पैंतीस वैकेंसी, बहुत ही बम्पर वैकेंसी है, बहुत सारी वैकेंसी इसमें हैं, आपको आ, बहुत अच्छे चांसेस हैं इसमें। और साथ ही इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो थ्री ईयर इंजीनियरिंग डिप्लोमा है या डिग्री हो, ठीक है। तो आप ये अप्लाई ज़रूर करें अगर आप एलिजिबल हैं तो। साथ ही दोस्तों IPS bank clerk eleventh pre exam result with score cards and main result आ चुका है और इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों एक और महत्वपूर्ण अपडेट हम आपके लिए लेकर आए हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में RBI officer grade B and assistant manager online form आ चुके हैं और इसकी जो एप्लीकेशन है वो 28 मार्च से शुरू हो चुके हैं और 18 अप्रैल तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो आठ सौ पचास रुपये है, जबकि रिजर्व कैटेगरी के लिए सौ रुपये है और असिस्टेंट मैनेजर के लिए छः सौ रुपये है और रिजर्व कैटेगरी और फिजिकल हैंडीकैप के लिए सौ रुपये। इसकी मिनिमम एज इक्कीस साल और मैक्सिमम एज तीस साल है और इसकी क्वालिफिकेशन जो है वो ग्रेजुएशन अकॉर्डिंग टू पोस्ट आपके सब्जेक्ट्स में होने चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको दे दूँ, UP police sub inspector confidential and assistant sub inspector clerk और अकाउंटेंट रिक्रूटमेंट दो हज़ार इक्कीस का एग्जाम का रिजल्ट आ चुका है। बहुत लंबे समय से आप इसका इंतजार कर रहे थे और इसकी जो कट ऑफ है वो कट ऑफ आपकी <clears throat> जनरल के लिए तीन सौ तेरह दशमलव एक आठ तीन छः गई है और जो ई डब्ल्यू एस है उसकी तीन सौ एक दशमलव एक चार दो आठ गई है और ओ बी सी के लिए तीन सौ दो दशमलव तीन दो एक पाँच गई है और अनुसूचित जाति के लिए दो सौ सतहत्तर दशमलव छः जीरो पाँच दो गई है और अनुसूचित जनजाति के लिए दो सौ पैंतीस दशमलव जीरो छः एक दो गई है। और साथ ही इसमें महिलाओं की बात करें और भूतपूर्व सैनिक की बात करें तो इसकी अलग अलग कैटेगरीज में अलग अलग कट ऑफ है। महिलाओं में जनरल की दो सौ पचानवे पॉइंट तीन चार छः नौ और ओबीसी की तीन सौ दो सौ अस्सी दशमलव नौ आठ एक आठ। दोस्तों ये जो कट ऑफ है आपके ये रॉ मार्क्स पर डिपेंड नहीं कर रहा है, इसमें आपको जो नॉर्मलाइजेशन मिला है वो इसमें ऐड होके है। तो अगर आपके जो यूपीएसआई में आने वाला है उसमें भी आपको इसी तरीके से देखने को मिलेगा कि बहुत सारी शिफ्ट जो पेपर होते हैं नॉर्मलाइजेशन का जो सिस्टम है वो उसमें लागू हो जाता है। और अब आपको यूपीएसआई का जो साढ़े नौ हज़ार वैकेंसी है उनकी भी रिजल्ट आपको दो या तीन दिन में देखने को मिलेगा। तो आप सब लोग बिल्कुल तैयार रहें और अपने इसके आगे के लिए तैयारी करते रहें। जिन लोगों का हुआ उनको बहुत बहुत बधाई हो। और ये अकाउंटेंट का जो कट ऑफ है वो तीन सौ तीन और दो सौ पचासी ई डब्ल्यू एस के लिए और ओ बी सी के लिए दो सौ सत्तासी और एस सी के लिए दो सौ साठ और एस टी के लिए दो सौ चौदह गया है। और महिलाओं में इसमें जनरल में दो सौ सतासी और ओबीसी में दो सौ पचहत्तर और एससी में दो सौ उनतीस और एसटी में एक सौ तिरसठ तक यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। और ये आपके ढाई गुने बच्चे इसमें बुलाए गए हैं। इनके बाद इसके फिजिकल स्टैंडर्ड के बाद आपकी फाइनल मेरिट इसमें हो जाती है। तो ठीक है दोस्तों, चलते हुए मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर डेली सुबह छः बजे करंट अफेयर की क्लास ली जाती है और ये क्लास हितेश सर बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको करंट अफेयर के बारे में समझाते हैं। और अगर आप ये क्लास रेगुलर लेते हैं तो आपका कोई भी एग्जाम हो, किसी भी प्रकार का करंट अफेयर का क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं, तो आप ये क्लास ज़रूर लें। साथ ही दोस्तों हम आपको एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो डेली अपने चैनल पर लेकर आते हैं और इस बार का जो है वो है रूस यूक्रेन युद्ध को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय स्थिरता पर क्या सवाल उठाए गए हैं। तो और इससे रूस और यूक्रेन युद्ध से जितनी भी अनस्टेबिलिटी इंटरनेशनल लेवल पर बनी है, जितनी भी इकोनॉमिक कंडीशंस आई हैं सामने, इन सबको लेकर के इसे विशेष रूप से चर्चा की जाएगी। अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रश्न आपके नहीं बचेगा, आप बहुत अच्छे से इसको समझ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बने रहिए हमारे चैनल पर। नमस्कार।